हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम समझते हैं अध्याय नंबर टेन जिसका नाम है जैव अणु, और ये लास्ट चैप्टर है दोस्तों Biomolecules, और इसके हम देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, अति महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। तो वीडियो को एंड तक देखना। चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, स्टार्च का माल्टोज में परिवर्तन का समीकरण लिखिए। तो स्टार्च होता है, इसका फॉर्मूला हो जाएगा C six H ten O five wholes N. संख्या में इसको दो लेंगे दोस्तों, और ये एक आपका पॉलीसेकेराइड होता है, ठीक है। एन का मतलब होता है बहुलक इसका, ठीक है। स्टार्च होता है, इसका हम जल अपघटन करेंगे, तो एन हमने लिया स्टार्च, तो एन एच टू ओ जल अपघटन करेंगे डायस्टेज एंजाइम की उपस्थिति में। तो यहाँ से क्या होगा दोस्तों, स्टार्च होता है वो जिसका जल अपघटन होने से माल्टोज में परिवर्तन हो जाता है, और माल्टोज का फॉर्मूला हो जाएगा C twelve H twenty two O eleven. ये भी एन टाइप के मिलेंगे, यानी हमको बहुत सारे मिलेंगे, ठीक है। एन की जगह आप कितनी भी संख्या लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों, प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट कौन सा है? तो प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में अगर पाया जाने वाला जो कार्बोहाइड्रेट है वो है सेलुलोज, ठीक है। पेड़ पौधों में पाया जाता है तो सेलुलोज ही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे थर्ड क्वेश्चन, ग्लूकोज तथा फेनिल हाइड्रोजन की क्रिया से बने उत्पाद का नाम बताइए। ग्लूकोज तथा फेनिल हाइड्रोजन की क्रिया से बना जो उत्पाद होता है वो क्या हो जाएगा? ग्लाइकोसाजोन। क्या हो जाएगा? ग्लाइकोसाजोन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, फ्रक्टोज को लेवुलोज क्यों कहा जाता है? तो फ्रक्टोज होता है इसको लेवुलोज क्यों कहा जाता है? आंसर है प्रकृति में उपलब्ध फ्रक्टोज वाम ध्रुवण गुणक होता है। मेन बात यहाँ पर है, वाम ध्रुवण गुणक होता है, इस कारण से इसे लेवुलोज कहा जाता है, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन, प्राकृतिक एमिनो अम्लों का विन्यास किस प्रकार का होता है? तो जो प्राकृतिक एमिनो अम्ल होते हैं, एमिनो एसिड होते हैं, इनके विन्यास की हम बात करेंगे दोस्तों, तो अधिकांश प्राकृतिक एमिनो अम्लों का जो विन्यास होता है वो एल विन्यास होता है। किस टाइप का विन्यास होता है? एल विन्यास होता है, ठीक है। छठा क्वेश्चन दोस्तों, रेशेदार प्रोटीन के दो उदाहरण लिखिए। तो रेशेदार प्रोटीन के दो उदाहरण हो जाएगा, एक तो कीरेटिन और दूसरा हो जाएगा मायोसिन। कीरेटिन, मायोसिन, ओके। सातवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों, वह पॉलीपेप्टाइड हार्मोन कौन सा है जो रक्त में ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करता है तथा सौ से कम एमिनो अम्लों से मिलकर बना होता है? तो जो ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करता है और वो सौ से कम एमिनो एसिड से बना है, तो वो दोस्तों हो जाएगा आपका इंसुलिन। कौन हो जाएगा? इंसुलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम समझते हैं आठवां क्वेश्चन, विटामिन किन्हें कहते हैं? विटामिन की डेफिनेशन बतानी है, विटामिन किन्हें कहते हैं? आंसर हो जाएगा जीवों के आहार में आवश्यक कार्बनिक यौगिक जो विशिष्ट जैविक क्रियाओं से संपन्न होने के लिए आवश्यक होते हैं।
तथा जिनसे जीवों की इष्टतम वृद्धि तथा सामान्य रखरखाव होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? विटामिन कहते हैं। वापस से पढ़ लीजिए, जीवों के आहार में आवश्यक कार्बनिक यौगिक जो विशिष्ट जैविक क्रियाओं के संपन्न होने के लिए आवश्यक होते हैं तथा जिनसे जीवों की इष्टतम वृद्धि तथा सामान्य रखरखाव होता है उन्हें हम क्या कहते हैं? विटामिन कहते हैं। दोस्तों जैविक क्रियाओं में संपन्न होने वाले जो कि कार्बनिक यौगिक होते हैं जिनसे हमको क्या होता है, एक तो जीव की इष्टतम वृद्धि होती है, साथ में सामान्य रख रखाव होता है। तो दोस्तों इनको हम कहते हैं विटामिन। ओके, नौवां क्वेश्चन, डीएनए के एक स्ट्रैंड में क्षारक का क्रम T A G C A T C C G T है तो इसके पूरक स्ट्रैंड में क्षारकों का क्रम क्या होगा? अब इसमें आपको ध्यान रखना है, देखो ए होता है मतलब एडिनिन होता है, इसका पूरक हो जाएगा दोस्तों थाइमिन, फिर थाइमिन का पूरक हो जाएगा एडिनिन, समझिए ध्यान से, एडिनिन का पूरक हो जाएगा थाइमिन, थाइमिन का पूरक हो जाएगा एडिनिन, ग्वानिन का पूरक हो जाएगा साइटोसिन और साइटोसिन का पूरक हो जाएगा ग्वानिन। इसका मतलब आप लोग समझ लेना कि यहाँ पर आपको टी है उसका पूरक लिखना है ए, ए का पूरक लिखना है टी, जी का पूरक लिखना है सी, सी का पूरक लिखना है जी, ए का पूरक टी, टी का पूरक ए, सी, सी का पूरक जी, जी, जी का पूरक सी, टी का पूरक ए। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्षारकों का क्रम हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आप लोग इतना स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हो। अगला क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों दसवां, प्रोटीन की प्राथमिक तथा द्वितीयक संरचना में कौन से बंध उपस्थित होते हैं? तो प्रोटीन की प्राथमिक जो संरचना होती है उसमें पेप्टाइड बंध उपस्थित होते हैं और द्वितीयक संरचना में हाइड्रोजन बंध उपस्थित होते या पाए जाते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन ग्यारहवां, ग्लाइकोसाइड बंध से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन अगले साल ही पूछा गया था 2023 में। तो ग्लाइकोसाइड बंध होता है क्या होता है, इसकी डेफिनेशन बतानी है, देखिए ध्यान से। ओलिगोसेकेराइड तथा पॉलीसेकेराइड में दो मोनोसेकेराइड इकाइयाँ ऑक्साइड या फिर ईथर बंध द्वारा जुड़ी होती है, जो कि जल के एक अणु के निष्कासन से बनता है। इसे हम क्या कहते हैं? ग्लाइकोसाइड बंध कहते हैं। दोस्तों ध्यान रखिए, ओलिगोसेकेराइड तथा पॉलीसेकेराइड होते हैं उनमें क्या होता है, जो मोनोसेकेराइड की इकाइयाँ होती हैं उनमें ऑक्साइड या फिर ईथर बंध द्वारा वो जुड़ी होती है, मोनोसेकेराइड इकाइयाँ होती है वो, वो आपका जो ऑक्साइड बंध या ईथर बंध होता है वो जल का एक अणु निष्कासित होता है, मतलब कि ओ एच ओ एच में से एच टू ओ बाहर निकल जाएगा, जिससे क्या हो जाएगा, बंध का निर्माण होगा, उसको हम क्या कहते हैं, ग्लाइकोसाइडी बंध कहते हैं। या फिर इसकी डेफिनेशन हो जाएगी इस प्रकार से कि दो मोनोसेकेराइड के मध्य ऑक्सीजन परमाणु से बने बंध को ग्लाइकोसाइडी बंध कहते हैं। क्या, दो मोनोसेकेराइड की इकाइयों के मध्य ऑक्सीजन परमाणु से बने बंध को हम क्या कहते हैं, ग्लाइकोसाइडी बंध कहते हैं।
दो डेफिनेशन है। तो देखिए आगे क्वेश्चन बारह हो जाएगा, न्यूक्लियोटाइड आपस में कौन से बंध द्वारा जुड़े होते हैं? तो न्यूक्लियोटाइड होते हैं दोस्तों वो आपस में फास्फोडाइएस्टर बंध के द्वारा जुड़े होते हैं। तेरहवा क्वेश्चन, ग्लूकोज को डेक्सट्रोज क्यों कहते हैं? तो ग्लूकोज को डेक्सट्रोज कहने की वजह क्या है? क्योंकि दोस्तों ग्लूकोज दक्षिण ध्रुवण गुणक होता है, इस कारण से इसको डेक्सट्रोज कहा जाता है। क्या होता है? दक्षिण ध्रुवण गुणक होता है। चौदहवा क्वेश्चन दोस्तों, कार्बोहाइड्रेट को सेकेराइड क्यों कहते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट को सेकेराइड क्यों कहते हैं? कार्बोहाइड्रेट शर्करा, शुगर्स या शर्करा एकलकों के बहुलक होते हैं। तो शर्करा जो शुगर्स होते हैं उसकी जो एकलक इकाइयाँ होती है उनके बहुलक से बने होते हैं कार्बोहाइड्रेट, इस कारण से इनको क्या कहा जाता है? सेकेराइड कहा जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन समझते हैं दोस्तों हम, पंद्रह क्वेश्चन। पंद्रह क्वेश्चन है, एनोमर की परिभाषा लिखिए। ये क्वेश्चन अगले साल ही पूछा गया था 2023 में। तो एनोमर का मतलब क्या होता है इसको समझिए। आंसर हो जाएगा, चक्रीय संरचना में ग्लूकोज के दो रूप हो जाते हैं। देखो चक्रीय संरचना मैंने आपको ये ऑलरेडी पढ़ा के रखा है, ग्लूकोज की हावर संरचना, चक्रीय संरचना, सब कुछ, ठीक है। तो प्लेलिस्ट का लिंक होगा इस चैप्टर का, जैव अणु नामक चैप्टर का, वो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो जाके आप लोग देख लेना, ठीक है। तो एक को alpha glucose, alpha D glucose कहते हैं और दूसरे को बीटा डी ग्लूकोज कहते हैं। चक्रीय संरचना में ग्लूकोज के दो रूप हो जाते हैं, एक को कहते हैं अल्फा डी ग्लूकोज और दूसरे को कहते हैं बीटा डी ग्लूकोज। दोनों में प्रथम कार्बन असममित होता है। अब इन दोनों में अलग-अलग नाम का रीज़न यही है कि इनमें प्रथम कार्बन होता है वो कैसा होता है, असममित होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एनोमर कहते हैं। जिनको हम क्या कहते हैं, एनोमर कहते हैं। तो अल्फा ग्लूकोज में प्रथम कार्बन पर जो OH होता है, OH होता है वो दाईं ओर होता है। किस ओर होता है, दाईं ओर। और बीटा डी जो ग्लूकोज होता है उसमें OH होता है वो बाईं ओर होता है, ठीक है। जो आपका अल्फा डी ग्लूकोज होता है इसमें OH होता है प्रथम कार्बन पर, वो दाईं ओर होता है, और बीटा डी ग्लूकोज में जो प्रथम कार्बन पर OH है वो बाईं ओर होता है। और दोस्तों यही है आपका एनोमर, ठीक है, आ रही है बात समझ में। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सोलहवां क्वेश्चन, सुक्रोज को हावर संरचना द्वारा निरूपित कीजिए। ये क्वेश्चन अगले साल आ रखा है 2023 में। तो सुक्रोज होता है दोस्तों, इसकी हावर संरचना की हम बात करते हैं तो सुक्रोज किससे बनता है वो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एक तो अल्फा डी ग्लूकोज और दूसरा बीटा डी फ्रक्टोज से मिलकर बना होता है। तो उनके मध्य ग्लाइकोसाइड बंध बनता है। तो दोस्तों किसका निर्माण होता है, सुक्रोज का।
अल्फा डी ग्लूकोज होता है, इसका फर्स्ट कार्बन इसमें OH होता है, और बीटा डी जो फ्रक्टोज होता है दोस्तों, इसमें सेकेंड कार्बन की बात कर रहा हूँ, फर्स्ट कार्बन ऊपर होता है और सेकेंड कार्बन यहाँ पर कोने में, तो सेकेंड कार्बन पर OH होता है और यहाँ पर फर्स्ट कार्बन पर OH होता है। OH OH उसमें से H2 बाहर निकल जाएगा, एक ऑक्सीजन बचेगा जो कि बीच में दोनों का बंध बनाएगा, उसको हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोसाइडी बंध कहते हैं। अभी अभी आपने देखी थी इसकी डेफिनेशन, आ रही बात समझ में? तो दो मोनोसेकेराइड इकाइयों के मध्य ऑक्सीजन परमाणु से बने बंध को ग्लाइकोसाइडी बंध कहते हैं। तो यहाँ पर ये है, बाकी आप लोग समझ लेना इसको, ठीक है, देख लेना। और दोस्तों इसके बारे में आपको सीखना है कैसे बनाते हैं, तो मैंने आपको भी बताया, प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पर आप देख, देख सकते हैं, सबकी हावर संरचना होती है उसको। ओके, अगला क्वेश्चन लास्ट एंड फाइनल है दोस्तों, विटामिन के प्रकार, रासायनिक नाम तथा कमी से होने वाले रोग बताइए। हालांकि इसको मैंने पूरा नहीं लिखा है क्योंकि ये क्वेश्चन आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा या फिर मैं अलग से इसका लिंक दे दूंगा जिसमें विटामिन के सारे प्रकार, इसके रासायनिक नाम, कमी से होने वाले रोग, इनको ट्रिक के माध्यम से आप लोगों को याद करना है। ओके, तो मैंने ऑलरेडी इसको पढ़ा रखा है इसलिए आंसर नहीं लिखा है, ठीक है। तो विटामिन के बारे में आपको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों आप लोग इतना स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर लेना चाहते हो तो। बाकी वीडियो कैसा लगा है वो कमेंट करके बताएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।